आभार, अभिनंदन, नमस्कार, स्वागत है आप सबका Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर और मैं चांदनी Mahendras तहे दिल से आप सबका स्वागत करती हूं। तो बज चुके हैं रात के कितने, बारह बज चुके हैं और बारह मिनट में हम अपने बारह क्वेश्चंस के साथ पूरी तरीके से रेडी हो चुके हैं। तो सेशन को क्या कर देना है, रात ही में शेयर कर देना है अपने फ्रेंड्स के साथ और फटाफट कहाँ पर आ जाना है, कमेंट बॉक्स में आ जाना है और आंसर देना जो है वो स्टार्ट कर देना है। तो पहला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर, वो ये है, what is the rank of India in the climate change performance index two thousand twenty? जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक सी सी पी आई दो हज़ार बीस में भारत का रैंक क्या रहा? आपके पास ऑप्शन है इंडिया टेंथ रैंक पर रहा, फिफ्टीन, सेवेंथ या फिर ट्वेंटी वन। तो मैं देख पा रही हूँ आंसर आने लग गए हैं। भाई इंडिया का रैंक कौन सा रहा है, टेंथ रहा है इंडिया का रैंक। अगर आप स्क्रीन पर देख रहे हो तो क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स की जो रैंकिंग आई है, ये जो रिपोर्ट निकाली गई है, इसमें जो है इंडिया टू थाउजेंड ट्वेंटी मतलब इस वर्ष जो है टेंथ रैंक पर रही है। पिछले वर्ष जो थी इंडिया कौन से रैंक पर थी, नाइन्थ रैंक पर थी। इससे पहले जो है इंडिया इलेवेंथ रैंक पर थी। अगर हम बात करें तो पहली तीन प्लेसेस जो है वो आपको क्या दिख रही हैं, खाली दिख रही हैं। पहली तीन प्लेसेस आपको खाली दिख रही हैं। चौथे नंबर पर स्वीडन है, फिफ्थ में यू के है, सिक्स्थ नंबर पर डेनमार्क, सेवेंथ पर मोरक्को, एट्थ पर जो है नॉर्वे दिखाई दे रहा है, नाइन्थ पर जो है चिली और टेंथ नंबर पर है कौन, इंडिया है। तो अगर हम बात करें तो इंडिया जो है एक पोजीशन जो है स्लिप हुआ है, ठीक है। पहले इंडिया नाइन्थ रैंक पर हुआ करता था, मतलब जितना अच्छा रैंक है उतनी अच्छी तेजी से जो है परफॉर्मेंस हो रही है क्लाइमेट में, ठीक है। तो इंडिया जो है एक रैंक क्या हो गया है, स्लिप हो गया है टू थाउजेंड नाइनटीन से। अगर हम ट्रैक रिकॉर्ड की बात करें, पूरी की पूरी इस इंफॉर्मेशन के बारे में और थोड़ा सा जो है डिटेल्स में देखते हैं। Biggest current emitter of green house gas, ठीक है, ग्रीन हाउस गैस सबसे ज्यादा एमिट कौन करता है, चाइना, जिसका रैंक रहा है इस इंडेक्स में कौन से नंबर पर भाई, थर्टी थर्ड नंबर पर रहा है। और सबसे ज्यादा हिस्टोरिकल पॉल्यूटर जो कहा जाता है वो यू एस ए कहा जाता है और वो जो है बॉटम रहा है इस लिस्ट में, ठीक है। इंडिया जो है वो स्किड हुआ है पोजिशन, एक पोजिशन इंडिया जो था टू थाउजेंड नाइनटीन में नाइन्थ रैंक पर था, अब जो पहुंच गया है वो दसवें रैंक पर पहुंच गया। लेकिन इंडिया की जर्नी जो है क्लाइमेट प्रोटेक्शन पे वो कंसिस्टेंट है और इंप्रूव कर रहा है। दो हज़ार चौदह में इंडिया का रैंक जहां थर्टी फर्स्ट नंबर पर हुआ करता था, धीरे धीरे इंडिया क्या कर रहा है, इंप्रूव कर रहा है। अगर हम बात करें तो पेरिस अग्रीमेंट को मीट करने के लिए जो क्लाइमेट परफॉर्मेंस पर, क्लाइमेट पर पेरिस अग्रीमेंट साइन हुआ है, उसमें यह कहा गया है कि ग्लोबल वार्मिंग जो है इंक्रीज रहनी चाहिए और दो डिग्री सेंटीग्रेड के बिलो रहनी चाहिए by the end of the century और रेस्ट्रिक्ट करके रखनी है वन पॉइंट फाइव डिग्री सेंटीग्रेड, इससे ज्यादा जो है टेम्परेचर पे इंक्रीमेंट नहीं होना चाहिए।
एनुअली की अगर हम बात करें। लेकिन ऐसी कोई भी कंट्री नहीं रही है जो ये डेटा मेंटेन कर पाई है पेरिस अग्रीमेंट का। इस वजह से आपको शुरुआत की तीन प्लेसेस क्या दिख रही हैं, खाली दिख रही हैं, ठीक है। अगर हम बात करें ये जो क्लाइमेट परफॉर्मेंस इंडेक्स की रिपोर्ट आई है ये दो हज़ार इक्कीस की रिपोर्ट है जिसने कवर किया है पूरा का पूरा ईयर दो हज़ार बीस। अगर हम जी ट्वेंटी कंट्रीज की बात करें, मतलब ग्रुप ऑफ ट्वेंटी कंट्रीज की बात करें, तो ग्रुप ऑफ ट्वेंटी कंट्रीज में से दो दो ही कंट्रीज हैं जो हाई रैंकर्स रही हैं, उसमें से एक यू के रही है और एक हमारा प्यारा भारत रहा है, ठीक है। इसके अलावा जो है बाकी सारी countries U S A, Saudi Arabia, Canada, Australia, South Korea, Russia, ये सब जो है बॉटम में रही हैं इस पूरी की पूरी लिस्ट में। ये जो सी सी पी आई की रिपोर्ट है, सी सी पी आई मतलब क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स की जो रिपोर्ट है, ये रिपोर्ट निकालती है एक non profit organisation German Watch और न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट जो जर्मनी का है, ये मिलकर जो है ये रिपोर्ट निकालती है। किसके साथ? Climate action network can international के साथ इस रिपोर्ट को निकाला जाता है, ठीक है ना। तो इंडिया का रैंक कौन सा रहा है भाई दो हज़ार बीस इक्कीस की रैंकिंग में? इंडिया का रैंक रहा है टेंथ नंबर पर। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर। As per the new survey conducted by Nepal and China, the height of Mount Everest has become taller by how much? Nepal और चीन द्वारा किए गए एक सर्वेक्षण के अनुसार माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई जो है वो कितने से अधिक हो गई है? तो आपको बताना है कि कितने मीटर से जो है बढ़ गई है माउंट एवरेस्ट की जो हाइट है। तो अगर हम बात करें तो नाइनटीन फिफ्टी थ्री से लेकर फिफ्टी फाइव तक जो इंडियंस के द्वारा हाइट मेजर की गई थी वो थी कितनी भाई, एट एट फोर एट के बारे में बात की गई थी, जो अब बढ़ गई है कितने मीटर्स, तो पॉइंट एट सिक्स मीटर्स जो है हाइट क्या हुई है, इंक्रीज हुई है किसकी, माउंट एवरेस्ट की। अगर हम बात करें तो ये टेक्टोनिक प्लेट्स की वजह से जो है कहा गया है कि हाइट जो हुई है वो इंक्रीज हुई है। जो एट एट फोर एट हुआ करती थी वो अब बढ़कर कितनी कही गई है, eight eight four eight point eight six metres जो है वो हो गई है दो हज़ार बीस की अगर हम बात करें, ठीक है ना। तो अगर हम बात करें कि हाइट जो है वो कैसे मेजर की जाती है, तो भाई जी पी एस लगाकर जो है सैटेलाइट के थ्रू। इसके अलावा जो है एक और तरीका होता है कि पॉइंट जो है रखे जाते हैं और एंगल से भी हाइट जो है निकाली जाती है। तो नेपाल और चाइना की टीम ने मिलकर जब हाइट को मेजर किया है तो बढ़ी है, जबकि ये कहा जा रहा था कि दो हज़ार पंद्रह का जो नेपाल में जो है अर्थक्वेक आया था उस वजह से क्या होना था, हाइट जो है डिक्रीज होनी थी, लेकिन जब मेजरमेंट किया गया तो ये पाया गया कि हाइट जो है वो कंटिन्यूअसली क्या हो रही है, बढ़ रही है और पॉइंट एट सिक्स मीटर क्या हो गई है, बढ़ गई है हाइट किसकी, माउंट एवरेस्ट की। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, What is the theme of the India Mobile Congress I M C twenty twenty? Bharat Mobile Congress I M C दो हज़ार बीस का विषय क्या रहा है? तो हाल ही में इंडियन मोबाइल कॉन्फ्रेंस कांग्रेस की जो क्या हुई है, मीटिंग हुई है, मोदी जी ने जो है इस मीटिंग को पूरी तरीके से अटेंड किया है। आपको बताना है थीम क्या रही है इंडियन मोबाइल कांग्रेस की। तो बिल्कुल ऑप्शन जो है वो आने लग गए हैं सही सही। और थीम क्या रही है, inclusive innovation, smart, secure and sustainable. सबको लेकर इंक्लूड कर कर इनोवेटिव तरीके से, स्मार्ट तरीके से, सुरक्षित और सतत तरीके से जो है वो काम करना है। तो इंडिया मोबाइल कांग्रेस I M C की थीम रही है इस वर्ष की।
अगर हम बात करें तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने इनॉग्रेट किया और वर्चुअल जो है एडिशन रहा है ये I M C का, इंडियन मोबाइल कांग्रेस का, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू, जिसकी थीम दी गई थी inclusive innovative smart secure sustainable. ये तीन दिन का इवेंट है जो आठ दिसंबर से लेकर कब तक चलेगा, दस दिसंबर तक चलेगा। I M C दो हज़ार बीस जो है ऑर्गेनाइज किया गया है department of telecommunication government of India के द्वारा। इसके अलावा जो अलग अलग cellular operators association of India है वो सब भी क्या रहे हैं, शामिल रहे हैं, जिसमें four G network, five G network, इन सब के बारे में क्या की गई है, बातचीत की गई है। तो तेजी से जो है फाइव जी नेटवर्क की तरफ अब बढ़ रहा है, पूरी कंट्रीज जो है वो बढ़ रही हैं। तो इंडिया मोबाइल कांग्रेस की मीटिंग हुई है जिसकी थीम दी गई inclusive innovation smart secure and sustainable. Next आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, How much amount has been approved by the Asian Development Bank as technical assistance to support advanced biofuel development in India? Bharat में उन्नत जैव ईंधन विकास का समर्थन करने के लिए तकनीकी सहायता के रूप में ए डी बी द्वारा कितनी राशि स्वीकृत की गई है? तो एशियन डेवलपमेंट बैंक हम लगातार देख रहे हैं कि फंडिंग कर रहा है, लोन अप्रूव कर रहा है। अगर एशियन डेवलपमेंट बैंक की बात करें तो मेघालय के पावर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के लिए, बेंगलुरु के पावर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए जो है अमाउंट दिया गया। इसके अलावा A D B Asian development bank जो मनीला बेस्ड, फिलीपींस बेस्ड है, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने हमारे देश में बायोफ्यूल डेवलपमेंट को सपोर्ट करने के लिए, जैव ईंधन विकास के लिए जो है कितना अमाउंट का लोन जो है उसे निर्धारित किया है, तो कितनी राशि जो है स्वीकृत की गई है। और बिल्कुल सही ऑप्शन आने लग गए हैं, कितना है भाई, two point five million U S dollars जो है वो दिया है एशियन डेवलपमेंट बैंक ने। बहुत बढ़िया, सब लोग जो आंसर कर रहे हैं, इतनी रात में भी जुड़े रहते हैं, thank you so much. Next question आ रहा है स्क्रीन पर, name the two cities of Madhya Pradesh which has been inducted in the UNESCO's world heritage cities list. Madhya Pradesh के दो शहरों का नाम बताइए जिन्हें यूनेस्को की विश्व विरासत शहरों की सूची में शामिल किया गया है। तो आपको बताना है मध्य प्रदेश के दो शहरों का नाम जिसे जो है हाल ही में यूनेस्को ने अपनी वर्ल्ड हेरिटेज सिटीज लिस्ट में शामिल कर लिया है। ऑप्शन है उज्जैन ग्वालियर, ओरछा इंदौर, ग्वालियर ओरछा, सांची या फिर उज्जैन। तो मध्य प्रदेश की जो है दो सिटीज हैं जिसे यूनेस्को ने United Nation Educational Scientific Cultural Organization जो पेरिस फ्रांस में लोकेटेड है उसने वर्ल्ड हेरिटेज सिटीज लिस्ट में डाला है। और वो कौन सी साइट्स हैं भाई, ग्वालियर और ओरछा। कौन सी है? ग्वालियर और ओरछा। कहां पर लोकेटेड है? मध्य प्रदेश में लोकेटेड है। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, The monument Hagia Sophia is located in which country? स्मारक हागा सोफिया जो है किस देश में स्थित है? तो बहुत ज्यादा न्यूज में बना रहा, हागा सोफिया का जो म्यूजियम है उसे मॉस्क में जो है कन्वर्ट किया गया। तो हागा सोफिया जो है किस देश में स्थित है, ये मॉन्यूमेंट है और ये कहाँ पर लोकेटेड है? तो बिल्कुल जो है सबने पढ़ा होगा इसके बारे में, कहाँ पर लोकेटेड है भाई, टर्की में लोकेटेड है। कहाँ पर लोकेटेड है? टर्की में लोकेटेड है। टर्की की कैपिटल क्या है?
टर्की की कैपिटल क्या है? अगर हम बात करें तो भाई टर्की की कैपिटल क्या है? बिल्कुल टर्की की कैपिटल क्या है? अंकारा है। करेंसी लीरा यूज करते हैं टर्की में। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, in which state is the Supa dam located? Supa बांध जो है किस राज्य में स्थित है? सूपा डैम के बारे में पूछा गया है, ये भी न्यूज में बना रहता है। ऑप्शन है केरला, तेलंगाना, कर्नाटका या फिर सिक्किम। तो सूपा डैम जो है वो लोकेटेड है कहां पर? कर्नाटका में। काली नदी या काली रिवर पर जो है बना हुआ है कौन सा? सूपा डैम। और अगर हम बात करें तो ये जो है हाईएस्ट डैम कहा जाता है कहाँ का? कर्नाटका का। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, Gorumara national park is located in which state? Gorumara राष्ट्रीय उद्यान जो है वो किस राज्य में स्थित है? तो बिल्कुल गोरुमारा नेशनल पार्क भी न्यूज में बना रहता है, स्टैटिक में से क्वेश्चन आने के बहुत ज्यादा चांसेस रहते हैं। गोरुमारा नेशनल पार्क कहाँ पर लोकेटेड है? तो बिल्कुल सही आंसर आने लग गया, ऑप्शन है वेस्ट बंगाल, मध्य प्रदेश, ओडिशा या फिर Jharkhand. Gorumara national park located है कहाँ पर? वेस्ट बंगाल में। इसके अलावा बक्सा, सुंदरबंस ये सब लोकेटेड है कहाँ पर? वेस्ट बंगाल में। इसके अलावा न्योरा वैली जो है वो कहाँ पर लोकेटेड है? वेस्ट बंगाल में। और गोरुमारा नेशनल पार्क भी लोकेटेड है वेस्ट बंगाल में, पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Amman is the capital city of which country? आपको बताना है कि इनमें से कौन से देश की राजधानी जो है वो है अम्मान। ऑप्शन है जॉर्डन की, मेक्सिको की, नामीबिया या फिर इक्वाडोर। अम्मान जो है ये कैपिटल है, राजधानी है किस देश की? ठीक है, अब जल्दी से जो है आंसर दे दीजिए। अम्मान जो है ये कैपिटल सिटी है किस कंट्री की? तो बिल्कुल सही आंसर आने लग गए हैं भाई, किस कंट्री की है? जॉर्डन की है। किस कंट्री की है? जॉर्डन की है। जॉर्डन की कैपिटल की बात करें तो जॉर्डन की कैपिटल क्या है? अम्मान है। और अगर हम बात करें किसके बारे में, करेंसी की, तो जॉर्डन की करेंसी क्या है भाई? दिनार है। मेक्सिको की कैपिटल तो क्या है? मेक्सिको सिटी ही है। और करेंसी क्या है? बिल्कुल कमेंट बॉक्स में सब बता रहे हैं, पेसो है। नामीबिया, नामीबिया जो है सदर्न अफ्रीकन कंट्री है जिसकी कैपिटल क्या है? विंडहोक है। ठीक है, क्या है कैपिटल? विंडहोक है। और करेंसी की अगर हम बात करें तो रैंड जो है वो यहाँ पे यूज होती है। इसके अलावा इक्वाडोर, इक्वाडोर जो है साउथ अमेरिका में है जिसकी कैपिटल क्या है? क्विटो है, साउथ अमेरिका में है, तो करेंसी क्या होगी? डॉलर होगी। और अम्मान जो है किसकी कैपिटल है? जॉर्डन की कैपिटल है। मेक्सिको की कैपिटल मेक्सिको सिटी ही है। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, Prime Minister Narendra Modi ji has congratulated Sheikh Sabah Al Khalid Al Ahmad Al Sabah on his reappointment as the Prime Minister of which country? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने Sheikh Sabah Al Khalid Al Ahmad Al Sabah को किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में उनकी पुनः नियुक्ति पर बधाई दी है? तो रीअपॉइंटमेंट हुआ है, प्राइम मिनिस्टर कहाँ के हैं ये, जिन्हें जो है फिर से प्राइम मिनिस्टर बना दिया गया है। नाम है इनका सबा अल खालिद अल अहमद अल सबा और ये बने हैं प्राइम मिनिस्टर किस कंट्री के? कुवैत के। कहाँ के बन गए हैं? कुवैत के। और भाई कुवैत की कैपिटल भी क्या है? कुवैत सिटी ही है। और करेंसी क्या यूज होती है? दिनार।
ठीक है ना। सेशल्स की कैपिटल क्या है? विक्टोरिया है। और करेंसी क्या यूज होती है? सेशेलियन रुपी यूज होती है। जॉर्डन के अम्मान हम कर चुके हैं। इसके अलावा बचा है चैड गणराज्य, चैड रिपब्लिक जो है ये सेंट्रल अफ्रीकन एक कंट्री है जिसकी कैपिटल है क्या? जमीना, ठीक है, जिसकी कैपिटल है क्या? डी साइलेंट है, जमीना है। और करेंसी क्या है यहाँ पर? फ्रैंक यूज की जाती है चैड रिपब्लिक में। तो नेक्स्ट आ रहा है अगला question, who is the author of the book H D F C bank two point O? H D F C bank two point O पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन है तमाल बंदोपाध्याय, मिहिर दलाल, सुनील मुंजाल या फिर Rahul Chandra. H D F C bank two point O जो है इसके आपको बताना है कि इस पुस्तक के लेखक कौन है। तो हाल ही में जो है ये पुस्तक कहीं पे नॉमिनेट भी की गई है H D F C bank two point O. तो बिल्कुल इस पुस्तक के ऑथर कौन है? तमाल बंदोपाध्याय जी। अगर आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं तो इनके द्वारा ये बुक लिखी गई है H D F C bank two point O from down to digital. और तमाल बंदोपाध्याय जी की एक और बुक जो है न्यूज में बनी हुई है हाल ही में, पैंडेमोनियम, ठीक है, इंडियन बैंकिंग ट्रेजेडी पैंडेमोनियम नाम की बुक भी जो है वो किसके द्वारा लिखी गई है? तमाल बंदोपाध्याय जी के द्वारा। इस न्यूज के बारे में और थोड़ी सी बात करते हैं, चर्चा का विषय रही है क्या? H D F C bank digital revolution पर और journey of Flipkart, Big Basket, Hero, ये ऐसी छह शॉर्टलिस्टेड बुक्स रही हैं जो Gaza Capital business book prize दो हज़ार बीस के लिए क्या की गई हैं? नॉमिनेट की गई हैं, ठीक है ना। तो गाजा कैपिटल जो है बुक प्राइस अवार्ड दिया जाता है, पंद्रह लाख का ये प्राइस होता है, तो हर साल ये अवार्ड दिया जाता है। तो ये सारी बुक्स जो है छह बुक्स नॉमिनेट की गई हैं। शॉर्टलिस्टेड बुक में से कौन कौन सी बुक्स हैं? तो H D F C bank two point O Tamal Bandyopadhyay ji की ये शॉर्टलिस्टेड है इसके लिए। Big billion startup the untold Flipkart story Mihir Dalal की बुक भी शॉर्टलिस्टेड है। कैथरीन एबांस की bottle of lies Ranbaxy and the dark side of Indian pharma, the making of Hero four brothers two wheels and a revolution that shaped India Sunil Munjal की बुक है, ठीक है ना। इसके अलावा अगर हम बात करें तो सुब्रमण्यम जी की saying no to jugaad the making of Big Basket और the moonshot game adventures of Indian venture capitalist Rahul Chandra, ये जो बुक्स हैं ये नॉमिनेट की गई हैं Gaza Capital business book prize दो हज़ार बीस के लिए, ठीक है ना। तो Gaza Capital business book prize जो है वो हर साल दिया जाता है ट्रैवलर्स को, उनकी जर्नीज को, उनके द्वारा लिखी गई बुक्स को जो है दिया जाता है। अगर हम बात करें तो दो हज़ार उन्नीस का ये जो पुरस्कार था ये जीता था गिरीश कुबेर ने अपनी book the Tatas how a family built a business and a nation के लिए ये पुरस्कार जीता था। फिलहाल में अगर हम बात करें तो कुछ बुक्स जो है वो नॉमिनेटेड है जिनका नाम जो है यहाँ पे मेंशन्ड है और इंपॉर्टेंट है, और तमाल बंदोपाध्याय जी की बहुत सारी बुक्स आ रही हैं और वो बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर। <clears throat> Union Cabinet has approved the proposal of SEBI to sign bilateral memorandum of understanding between India and which country to likely strengthen cross-border cooperation in the area of security regulation and facilitate mutual assistance. केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत और किस देश के बीच द्विपक्षीय समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करने के लिए सेबी के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है, जो प्रतिभूति नियमों के क्षेत्र में सीमा पार से सहयोग को मजबूत करने और पारंपरिक सहायता की सुविधा प्रदान करेगा। तो सेबी का जो प्रपोजल था Securities and Exchange Board of India का, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड का, तो उसके तहत जो है कैबिनेट ने, यूनियन कैबिनेट ने जो है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के लिए जो है मंजूरी दे दी है इंडिया और किस कंट्री को, दोनों कंट्रीज मिलकर जो है आपस में सिक्योरिटीज के क्षेत्र में, इन्वेस्टमेंट के क्षेत्र में जो सेबी काम करती है, कैपिटल मार्केट पूंजी बाजार के रेगुलेटर के क्षेत्र में दोनों मिलकर जो है काम करेंगी। तो इंडिया और किस कंट्री के बीच में यह अग्रीमेंट साइन हुआ है? ऑप्शन है सूरीनाम, यू एस ए, लग्जमबर्ग की डेनमार्क। तो बिल्कुल वो कौन सी कंट्री है? लग्जमबर्ग है। कौन सी कंट्री की बात की गई है? लग्जमबर्ग के बारे में बात की गई है। तो इंडिया और लग्जमबर्ग के बीच में जो सेबी ने प्रस्ताव रखा था उसके तहत दोनों कंट्रीज के बीच में एम ओ you sign हुआ है, जिसमें जो है फाइनेंशियल मार्केट, वित्तीय बाजार जो है उसमें दोनों मिलकर काम करेंगे। अगर हम और इस न्यूज के बारे में बात करें तो ये जो एम ओ you sign हुआ है इंडिया और लग्जमबर्ग के बीच में साइन हुआ है, तो सेबी का ये एक प्रपोजल था जिसके तहत यूनियन कैबिनेट ने इसे मंजूरी दे दी है। हाल ही में इंडिया और सूरीनाम जो कंट्री है उसके बीच में भी समझौता हुआ है, लेकिन किस क्षेत्र में? हेल्थ और मेडिसिन के क्षेत्र में। किस क्षेत्र में? हेल्थ और मेडिसिन के क्षेत्र में दोनों एक दूसरे की टेक्नोलॉजीज में क्या करने वाली है, मदद करने वाली है। तो अगर हम बात करें तो ये आज के जो थे वो बारह क्वेश्चन थे। तो जल्दी से जो टाइम है वो खत्म हो जाता है। ये जो है कुछ अपकमिंग बैचेस हैं जो हम upcoming batches, online batches start करने वाले हैं अपने प्लेटफॉर्म पर। तो आप ज्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए Mahendras डॉट ओ आर जी की वेबसाइट को चेक कर सकते हो। और आज जो है मतलब कल नाइन्थ ऑफ दिसंबर को हमने तीन से पांच I B P S P O clerk और एक से तीन C G L C H S L का नया बैच जो है स्टार्ट किया है। तो हर वेडनेसडे को न्यू बैचेस की शुरुआत होती है। तो बिल्कुल आप Mahendras डॉट ओ आर जी की वेबसाइट में जाकर पूरी इन्फॉर्मेशन चेक कर सकते हो। जो अभी तक मेरे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो बिल्कुल आप सिलेक्शन विद चांदनी के नाम से टेलीग्राम पर सर्च करके कनेक्ट हो सकते हो for P D F and for more important information, या फिर आप pan India G A Mahendra's live के टेलीग्राम चैनल से भी अपने आप को कनेक्ट कर सकते हो। अगर हम बात करें तो आज के सेशन को यहीं पे एंड करते हैं। Thank you very much to all of you. जितने भी कैंडिडेट्स हमारे साथ जुड़े हुए थे, एस्पायरेंट्स हमारे साथ जुड़े हुए थे, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और जाते जाते सेशन को भाई लाइक करते जाइएगा। अब मिलेंगे सुबह कितने बजे, साढ़े छह बजे अपने करंट अफेयर एनालिसिस के शो के साथ। तब तक के लिए शुभ रात्रि सबको, बढ़िया से नींद लीजिएगा। Bye bye guys, take care, जय हिंद।